इससे मैंने juice order किया, बाई साब मग्य में पानी बरके रखा हुआ है, बाई साब अनार की जगह है, एक कलर बना के रखा हुआ है, अगर कोई अनार बोले तो कलर डाल देते हैं, यह उचे अंबार लगा रखे हैं, कि यह समझ में ही न्याकता, इसने juice पिलाया, पानी पिलाया, अगर यह आदमी इस मिलावटी juice को पी लेता है, तो सेहत खराब, और अगर नहीं पीता, तो पैसे खराब, तो यह आदमी करे तो करे क्या, आज मैं आपको एक प्लान बताऊंगा, कि अगर कोई juice वाला ऐसे मिलावट करता है, तो उसे सबक कैसे सिखाना है, और यह भी लोडिंग कर रहा हूं, दोस्तों, इस से मैंने juice order किया, बाई साब मगगे में पानी भरके रखा हुआ है, देखिए, क्या नाम आपका, नाम क्या है, आजाद, यह जूस की दुकान है, जस्ट काली प्याव स्टेंड पे आप थोड़ा लोकेट कर लेना, और बाई साब अना मैंने रिक्वेस्ट कर चुक है था कि अथ्सा बनाना नहीं तो पिया नहीं जाएगा, यह हमारा प्यासा लुटा जा रहा है, यह तो शुकर है कि मैं यह स्टाप मेंबर हूँ, इस वज़े से मेरे कापू में आगे नहीं ताब मेरे से, तू भी दर होई, तो यह बाई साब तो थोड़ा अगर इस वपे कोई जूस पीने आता है, तो प्ली थोड़ा ध्यान करें, जूस सर्व कर बच्चो को, इसे मैं बनाता हूँ इसा, सामने से यह काउंटर कुछ ऐसा दिखता है, यह स्टार जूस, और इसने इतने उंचे अंबार लगा रखे हैं कि यह समझ में जूस पिलाया, पानी पिलाया जहर पिलाया अब मैं तो अंदर जाके जब हो देखा है इसका कलर मिक्स पानेपल की जगए पानी डाल लेता है, पामी ग्रैनेट की जगह, डाल देता है और पैसे पूरे लेता है, बाकी वीडियो बाद में देखेंगे, उससे पहले मापको इस जूस वाले को सबक सिखाने का प्लैन अगर इस जूस वाले पर पांच लाग का फाइन लग जाए तो मुझे लगता है कि आप लोगों को तसली हो जाए लेकिन comment section में कहीं विद्वान लोग आ जाएंगे और बोलेंगे कि गरीब जूस वाला है उसको पना परिवार पालना लेकिन कोई बात नहीं मैं आपको ये भी बता देता हूं कि जूस वाला अमीर है या गरीब वो कैसे पता करें रुको जरा सबर गरो आपको जानके हरानी होगी कि इन जूस वालों को भी FSSAI से लेना पड़ता है इसके बिना वो दुकान नहीं चला सकते और जो गरीब जूस जोशी होगी कि गरीब जूस वालों को 5 लाग का फाइन देने की जूरत नहीं है अगर कोई जूस वाला इस तरह से मिलावट करता है अपने जूस में और उसके पास लाइसंस है मतलब मोटा दुकान दार है तो उसको मैक्सिमम 5 लाग तक का फाइन देना पर सकता है लेकिन अगर जूस वाले के पास लाइसंस नहीं है सिर्फ रजिस्ट्रेशन है मतलब चोटा दुकांदार है गरीब है तो उस केस में जूस वाले को मैक्सिमम 25 लाग तक का फाइन देना पड़ेगा उसे जाद नहीं लेकिन कानून की नजरों में तो हम एकोल है राइट टुक्वा जैसे मेरे ग्यानी भाइयों को खुश रखने के लिए गरीब लोगों पर मैक्सिमम 25 लाग तो प्लान यह है कि आपको कही नहीं जाना है किसी डिपार्टमेंट के चक्कर नहीं काटने आपको आपको वस ऑनलाइन FSAI की ऑफीशल वेबसाइट पर ग्रिवियन सेक्शन में जिसमें juice वाले की शॉप का एड्रस जरूर होना चाहिए और अगर आपके पास juice वाले की कोई फोटोग्राफ है या इस तरह की कोई वीडियो है तो वो भी आप अटाच कर सकते हो लेकिन अगर मान लोगी website के ग्रिवियन सेक्शन में आपकी अटाचमेंट्स और फोटोग् राख है और अगर ये फprés नहीं देता है तो भूख को अस्का है या गुजा सकता है अगर मान झालोगाएगा और इ सय गहाँ है किसी गरीब को भी नहीं पिलाएगा गलत भी तरह करूं गहीं